आज इंडिया और न्यूजिलेंड के मेच के दोरां हार्दिक पांडिया का आउट बहुत डाउटफुल रहा क्योंकि काफी लोगों का कहना है कि बाल और बेल्स बें बहुत केप था लेकिन थर्ड इपार की तरफ से पांडिया को आउट किया गया अधरवाइस देखा जाए तो लेथम ऐसी कोशिश बार बार करते रहे एक दफ़ा तो गिल ने फोर्ड लगाया उसके पीछे लेथम ने वही बेल्स को अपना गिल्स लगाया जिससे बेल्स गिर गए और वही सेकर्ड इनिंग में इंडिया के विकेट कीपर इशां किशिन ने भी ट्राइ किया ये सब क्रिकेट के लिए बहुत गलत हो रहा है इस तरह क्रिकेट की आईसी सी क्रिकेट को इस पे बहुत कड़ा कदम उठाना चाहिए आतिक पांडिया जहां से लग रहा है कि वो ना टाउंट है